Hello everyone, I am Himanshi. Welcome to Civil Panda audio article. आज हम डिस्कस करेंगे 23 दिसंबर के सारे इंपॉर्टेंट मध्य प्रदेश नेशनल और इंटरनेशनल Current Affairs के बारे में। साथ ही इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी डिस्कस करेंगे, इसलिए ऑडियो आर्टिकल को लास्ट तक सुनिएगा। चलिए शुरू करते हैं। हाल ही में सीएम हेल्पलाइन कंप्लेन के लिए कौन सा डिस्ट्रिक्ट फर्स्ट आया है? तो इसका आंसर है Chhindwara. Chhindwara CM helpline complain के लिए फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट बन गया है। बात करें पेच रिवर के किनारे बसा है। छिंदवाड़ा से ही दोस्तों छत्तीसगढ़ की गवर्नर अनसुईया उइके बिलोंग करती हैं। छिंदवाड़ा में सेकेंड हॉर्टिकल्चर कॉलेज खोला गया है। फर्स्ट हॉर्टिकल्चर कॉलेज मंदसौर में है। एग्रो कॉम्प्लेक्स छिंदवाड़ा में है। पवारी कास्ट और मवासी ट्राइब छिंदवाड़ा से रिलेटेड है। Deogarh fort, Badal Bhoi tribal museum, Tamia hills, Patalkot valley, ये सारी चीज़ें भारी छिंदवाड़ा में है, इसे आपको याद रखना है। नेक्स्ट, हाल ही में मध्य प्रदेश में पंचायत इलेक्शन 2021-22 के लिए वोटिंग राइट अवेयरनेस के तहत भोपाल का मस्कट क्या लॉन्च किया है? तो इसका आंसर है शेरू। मध्य प्रदेश में पंचायत इलेक्शन 2021-22 के लिए वोटिंग राइट अवेयरनेस के तहत भोपाल का मस्कट शेरू लॉन्च किया गया है दोस्तों। नेक्स्ट, हाल ही में नेशनल मैथमेटिक्स डे कब मनाया गया? तो इसका आंसर है 22 दिसंबर। 22 दिसंबर को नेशनल मैथमेटिक्स डे मनाया जा रहा है। National mathematics day Srinivasa Ramanujan, जो कि एक महान मैथमेटिक्स थे, उनकी बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट करने के लिए मनाया जाता है। और इस रामानुजन अवार्ड, इसमें रामानुजन अवार्ड भी दिया जाता है। 2021 का रामानुजन अवार्ड नीना गुप्ता को मिला है। नेक्स्ट, हाल ही में 2022 विंटर बीजिंग ओलंपिक के लिए इंडिया टीम के शेफ de mission किसे अपॉइंट किया गया है? तो इसका आंसर है हरजिंदर सिंह। हरजिंदर सिंह को 2022 विंटर बीजिंग ओलंपिक के लिए इंडियन टीम का शेफ de mission appoint किया है। शेफ de mission in charge होता है नेशनल टीम के इंटरनेशनल इवेंट में। Harjinder Singh ice hockey association of India के जनरल सेक्रेटरी है। नेक्स्ट, हाल ही में किस कंट्री ने बाबर क्रूज मिसाइल वन बी का एक्सपेरिमेंट किया है? तो इसका आंसर है पाकिस्तान। पाकिस्तान ने बाबर क्रूज मिसाइल वन बी का एक्सपेरिमेंट किया है। साथ ही दोस्तों पाकिस्तान ने ही हाल ही में शाइन वन ए का भी सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट किया है, तो इसका भी नाम आपको याद रखना है। बात करें पाकिस्तान की तो इसकी कैपिटल है इस्लामाबाद, करेंसी है पाकिस्तानी रुपी, प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान, प्रेसिडेंट हैं आरिफ अलवी। पाकिस्तान शब्द का जन्म 1933 में कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के छात्र चौधरी रहमत अली के द्वारा किया जाता है। इंडिया और पाकिस्तान को डिवाइड करने वाली लाइन है रेड क्लिफ लाइन और हाल ही में वर्ल्ड का most polluted city Lahore city बना है। लाहौर का किला जहांगीर ने बनवाया था और लाहौर में ही मुगल बादशाह जहांगीर का मकबरा है, तो इसे आपको याद रखना है। साथ ही दोस्तों, father of Pakistan atomic weapon programme के नाम से जाने जाने वाले अब्दुल कादिर खान की डेथ हो गई है, तो इसे भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट, हाल ही में हमारे फॉरेन मिनिस्टर हर्षवर्धन श्रृंगला किस कंट्री के विजिट पर गए हैं? तो इसका आंसर है म्यांमार। म्यांमार हमारे फॉरेन मिनिस्टर हर्षवर्धन श्रृंगला म्यांमार की विजिट पर गए हैं। बात करें म्यांमार की तो इसकी कैपिटल है नेपिता और कंचन हिल्स म्यांमार में है। म्यांमार की लीडर आंग सान सूकी को लोगों को मिलिट्री के खिलाफ उकसाने और कोरोना पीरियड के रिस्ट्रिक्शन को तोड़ने के लिए चार साल की जेल हो गई है। बाउंड्री जो म्यांमार कंट्री से मिलती है वो है अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। हाल ही में म्यांमार में टीथर क्रिप्टो करेंसी को अलाउ कर दिया गया है, तो इसे भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट, हाल ही में किसने India's ancient legacy of wellness book लिखी है? तो इसका आंसर है डॉक्टर रेखा चौधरी। डॉक्टर रेखा चौधरी ने India's ancient legacy of wellness book लिखी है। नेक्स्ट, हाल ही में किस एयरपोर्ट ने नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड 2021 जीता है? तो इसका आंसर है हैदराबाद एयरपोर्ट। हैदराबाद एयरपोर्ट ने नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड 2021 जीता है। नेक्स्ट, हाल ही में किस स्टेट गवर्नमेंट ने सेमिन्यो न्यूलैंड चेमुदकेदमा तीन डिस्ट्रिक्ट बनाई गई है? तो इसका आंसर है नागालैंड। नागालैंड स्टेट गवर्नमेंट ने सेमिन्यो न्यूलैंड चेमुकेदमा तीन डिस्ट्रिक्ट बनाई है। बात करें नागालैंड की तो वन दिसंबर को नागालैंड डे मनाया जाता है। कैपिटल है कोहिमा, चीफ मिनिस्टर है नेफ्यू रियो, गवर्नर है जगदीश मुखी। लोकसभा सीट है वन और राज्यसभा सीट है यहाँ की वन। 2030 तक 100 परसेंट लिटरेसी हासिल करने की घोषणा की है नागालैंड ने। हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड में सेलिब्रेट किया जाता है। नागालैंड को फाल्कन कैपिटल ऑफ वर्ल्ड बोला जाता है क्योंकि यहाँ migratory bird Amur falcon visit करती है।
हाल ही में इंडिया की sixty first software technology park Nagaland में खोला गया। कोन्याक जो यहाँ की लार्जेस्ट ट्राइब है। डुजुको वैली जो मणिपुर और नागालैंड में बॉर्डर में है, हाल ही में फॉरेस्ट फायर की वजह से न्यूज़ में थी। साथ ही दोस्तों आपको ये भी याद रखना है कि नागा खीरा को हाल ही में जीआई टैग मिला है। नेक्स्ट, हाल ही में वाडा की रिपोर्ट के अनुसार एंटी डोपिंग रूल्स वॉयलेशन करने के लिए कौन टॉप पर रहा है? तो इसका आंसर है रशिया। रशिया वाडा की रिपोर्ट के अनुसार एंटी डोपिंग रूल्स को वॉयलेट करने के लिए टॉप पर रहा है। बात करें रशिया की तो इसकी कैपिटल है मॉस्को, प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन, प्राइम मिनिस्टर है मिखाइल मिशुस्तिन। माउंट एल्ब्रूस जो कि यूरोपियन यूनियन की हाईएस्ट पीक है रशिया में है। Lake Baikal Ural mountain Russia में है। वर्ल्ड की सबसे बड़ी railway line Trans Siberia line Russia में है। वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा डायमंड का प्रोडक्शन में रशिया टॉप पर है। हाल ही में रशियन फिल्म इंडस्ट्री के ग्रुप ने स्पेस में फिल्म शूटिंग करके वापस आए हैं, इसे आपको याद रखना है। हाल ही में पवन कपूर को इंडिया की तरफ से रशिया में एम्बेसडर अपॉइंट किया गया है। Zapad 2021 multi country military exercise Russia में संपन्न हुई है। हाल ही में देश में पहली बार हाइपरसोनिक जिरकॉन मिसाइल का सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट हुआ है रशिया में। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं रशिया के बारे में। नेक्स्ट, हाल ही में किस स्टेट गवर्नमेंट ने ट्रांसजेंडर के लिए पुलिस में रिजर्वेशन की अनाउंसमेंट की है? तो इसका आंसर है कर्नाटका। कर्नाटका स्टेट गवर्नमेंट ने ट्रांसजेंडर के लिए पुलिस में रिजर्वेशन की अनाउंसमेंट की है। बात करें कर्नाटका की तो इसकी कैपिटल है बैंगलोर। कुर्ग को स्कॉटलैंड ऑफ इंडिया बोला जाता है। मैसूर सिटी को सिटी ऑफ सैंडलवुड बोला जाता है। ये दोनों सिटी कर्नाटका में ही है। चीफ मिनिस्टर हैं बसावराज बोम्मई, गवर्नर हैं थावर चंद गहलोत। लोकसभा सीट है यहाँ की 28 और राज्यसभा सीट है यहाँ की 12। देश का पहला खिलौना निर्माण क्लस्टर कर्नाटका में बनाया गया है। थर्टीन्थ एरो इंडिया 2021 का आयोजन बैंगलोर में हुआ है। रैनबेन्यूर जो कि world process food processing centre खोला गया है। दुनिया का सबसे बड़ा रेलवे प्लेटफॉर्म हुबली कर्नाटका में बना है। Malai Madheshwari hills world life sanctuary Karnataka में है, जिसे टाइगर रिजर्व बनाया गया है। नगरहोल नेशनल पार्क, जिसे राजीव गांधी नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता है, ये भी कर्नाटका में है। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं कर्नाटका के बारे में। नेक्स्ट, हाल ही में surface to surface guided ballistic missile Pralay का सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट कहाँ हुआ है? तो इसका आंसर है पुरी, उड़ीसा। पुरी में surface to surface guided ballistic missile Pralay का एक्सपेरिमेंट किया गया है। इसकी रेंज है 350 किलोमीटर से लेकर के 500 किलोमीटर तक।
साथ ही दोस्तों stand off anti tank missile Pokhran Rajasthan में खो इस, इसका सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट किया गया है। Pinaka multilateral barrel rocket test भी हुआ है पोखरन राजस्थान में। सुपरसोनिक मिसाइल असिस्टेड टेरिपोडो का सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट हुआ है उड़ीसा में और अग्नि पी के नाम से जाने वाली बैलिस्टिक न्यूक्लियर मिसाइल उड़ीसा में ही एक्सपेरिमेंट हुआ है। तो ये सारे एक्सपेरिमेंट आपको याद रखने हैं, ये हाल ही में हुए हैं दोस्तों और आने वाले एग्जाम में पूछे भी जा सकते हैं। नेक्स्ट, हाल ही में नेशनल ऑक्सीजन मैनेजमेंट का इनॉग्रेशन किसने किया है? तो इसका आंसर है डॉक्टर भारती प्रवीण। डॉक्टर भारती प्रवीण ने नेशनल ऑक्सीजन मैनेजमेंट का इनॉग्रेशन किया है। नेक्स्ट, हाल ही में प्रधानमंत्री जन धन योजना के अकाउंट ने कितने करोड़ का डेटा को पार कर लिया है? तो इसका आंसर है 44। प्रधानमंत्री जन धन योजना के अकाउंट में 44 करोड़ का डेटा पार कर लिया है। प्रधानमंत्री जन धन योजना की शुरुआत 2014 में की गई थी। नेक्स्ट, हाल ही में ब्रह्मोस एरोस्पेस के एमडी एंड सीईओ कौन अपॉइंट हुए हैं? तो इसका आंसर है अतुल दिनकर राणे। अतुल दिनकर राणे ब्रह्मोस एरोस्पेस के एमडी एंड सीईओ के रूप में अपॉइंट किए हैं। नेक्स्ट, हाल ही में स्टेट गवर्नमेंट ने जगन्नाथ रथ यात्रा को स्टेट फेस्टिवल का टैग दिया है। तो इसका आंसर है पंजाब। पंजाब गवर्नमेंट ने जगन्नाथ रथ यात्रा को स्टेट फेस्टिवल का टैग दिया है। बात करें पंजाब की तो इसकी कैपिटल है चंडीगढ़। न्यू चीफ मिनिस्टर है चरणजीत सिंह छानी। ये पंजाब के फर्स्ट दलित चीफ मिनिस्टर बने हैं। गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित। लोकसभा सीट है थर्टीन, राज्यसभा सीट है सेवन। रोपर लेक पंजाब में है। Sukhjeet mega food park Punjab में बना है। पंजाब राज्य केंद्र के एग्रीकल्चर लॉ के खिलाफ प्रस्ताव करने वाला पहला राज्य है। पंजाब की first women secretary Vini Mahajan बनी है, इनका नाम चर्चे में रहता है। हाल ही में किस स्टेट में मेरा घर मेरा नाम स्कीम की शुरुआत की है? तो ये है पंजाब। हाल ही में पंजाब स्टेट में गरुण ऐप सभी वोटिंग सेंटर की मैपिंग डिसाइड करने वाला ऐप बनाया है, तो ये है पंजाब। तो ये था आज का डिस्कशन। I hope आप लोग को पसंद आया होगा। आज का क्वेश्चन है, हाल ही में वाडा की रिपोर्ट के अनुसार एंटी डोपिंग रूल्स वॉयलेशन करने के लिए कौन टॉप पर रहा है? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। ऑडियो आर्टिकल पसंद आए तो इसे लाइक, कमेंट एंड शेयर करें।